चलो दोस्तों वेलकम टू our video. आज का हमारा जो टॉपिक है वो इम्पोर्टेंट चैप्टर्स और important topic class eleven chemistry के पेपर के अकॉर्डिंग। तो पहला जो चैप्टर है some basic concept of chemistry. तो इसमें जो जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है मैं आपको बता देता हूँ। एम्पेरिकल फार्मूला, इस बेस पे एक ना एक न्यूमेरिकल आपको हमेशा आता है। दूसरा mole concept and its numerical, mole concept जानते हैं कि गिवन मास मोलर मास, इस बेस पे बहुत सा क्वेश्चन बनेगा। तीसरा जो है एटॉमिक एंड मॉलिक्यूलर मास आसानी होता है, डाल्टन एटॉमिक थ्योरी और लिमिटिंग रिएजेंट। तो इसमें पांच टॉपिक इंपॉर्टेंट है, इसको कवर कर लीजिएगा। सेकंड चैप्टर है स्ट्रक्चर ऑफ एटम। तो इसमें आप डी ब्रोगली रिलेशनशिप जो कि lambda equal to H upon P जो एक डेरिवेशन होता है उसको कर लीजिएगा। रदरफोर्ड मॉडल और बोहर मॉडल कर लीजिएगा और उसका लिमिटेशन देख लीजिएगा। हाइजनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल जो कि delta x upon H upon four pi करके कुछ एक जो आता है इक्वेशंस वो आप देख लीजिएगा। अबाउ पॉली हंट्स जिन्होंने इलेक्ट्रॉन को फील करना बताया था। अगला इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आता है, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। और अगला पॉइंट है क्वांटम नंबर्स जो कि N principal quantum number, azimuthal quantum number और स्पिन क्वांटम नंबर, ये सब टाइप का जो आपके क्वांटम नंबर है वो आप फाइंड करना सीख लीजिएगा। इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये सब का चैप्टर टू का। और चैप्टर थ्री में आपका मॉडर्न पीरियड टेबल आपके सिलेबस में होगा तो अच्छी बात है। आपको जैसे ग्रुप और पीरियड में ट्रेंड देखना है कि इलेक्ट्रोनेगेटिव कहाँ बढ़ रहा है, रेडियस उसका कहाँ बढ़ रहा है, ये सब देख लीजिएगा, ट्रेंड देख लीजिएगा, इलेक्ट्रॉन एफिनिटी, आयोनाइजेशन एंथैल्पीज टाइप का। अगला आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज देख लीजिएगा। अगला जो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इससे हमेशा क्वेश्चन आना ही आना है, एकदम इसको आग बंद करके एकदम तैयारी कर लीजिएगा। केमिकल बॉन्डिंग, तो Lewis dot structure fix question रहता है। VSEPR theory, valence electron pair repulsion, इससे देख लीजिएगा जो कि आपको सेफ स्ट्रक्चर डिसाइड करना बताता है। हाइब्रिडाइजेशन, हाइब्रिडाइजेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। शेप ज्योमेट्री देख लीजिएगा, S P two, S P three क्या बनाएगा, ट्राइगोनल प्लेन बनाएगा, पिरामिड बनाएगा, सिग्मा और पाई बॉन्ड भी आ जाता है, और एमओटी मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी जिसमें कि आपको बॉन्ड ऑर्डर निकालना पड़ता है और बताना होता है कि वो पैरे पैरामैग्नेटिक होगा डायमैग्नेटिक होगा। ये मैं आपको इंपॉर्टेंट भी क्वेश्चन भी बता दिया हूँ। अगला जो चैप्टर है थर्मोडायनेमिक्स, इसमें आपको हेस लॉ का न्यूमेरिकल आ जाएगा, extensive intensive property, Gibbs free energy, spontaneous और non spontaneous, law of thermodynamics, first law second law देख लीजिएगा, और रिवर्सिबल और इरिवर्सिबल प्रोसेस पे जो एक फॉर्मूला डिराइव होता है उसको आप लोग देख लीजिएगा। आइसोथर्मल, आइसोबारिक, ये सब जो टाइप चार टाइप के पढ़े हैं, isobaric, isothermal, isochoric, adiabatic. Adiabatic में जो क्यू की वैल्यू होती है वो जीरो होती है। चैप्टर सिक्स में आपको इक्विलिब्रियम में देखना है केपी केसी है, इसके ऊपर न्यूमेरिकल दीजिएगा, केपी और केसी फाइंड करने के लिए आता है। ले चैटेलियर प्रिंसिपल सबसे इंपॉर्टेंट है। बफर सोल्यूशन देख लीजिएगा, एसिड बेस देख लीजिएगा और इलेक्ट्रोलाइट देख लीजिएगा। अब हम आते हैं हाइड्रोकार्बन में। हाइड्रोकार्बन सबसे इंपॉर्टेंट मार्कोनिकॉव रूल, उसके बाद वुर्ट्ज़ रिएक्शन, कोल्बे इलेक्ट्रोलिसिस, इसमें आप डायरेक्ट देख लीजिए किसको किसमें कन्वर्ट करना होता है। ओजोनोलिसिस, फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन, अब बेंजीन टू मेटानाइट्रो बेंजीन कैसे कन्वर्ट करते हैं, ये वाला पार्ट ऑर्थो होता है, ये वाला पार्ट मेटा होता है, ये वाला पार्ट पैरा होता है, ये एक बेंजीन पे हो सकता है। देख लीजिएगा आप लोग कैसे उसको कन्वर्ट किया जाता है।
कैसे इथीन इथीन इथाइन हेक्सेन को कन्वर्ट किया जाता है, इथीन इथाइन हेक्सेन को। एडिशन रिएक्शन देख लीजिएगा अल्किन और अल्काइन का। आप जब ऑर्गेनिक केमिस्ट्री खोलेंगे तो सबका अल्किन अल्केन अल्काइन का पूरा दिया होगा, प्रॉपर्टी सबका उसको पढ़ लीजिएगा, काम ही आएगा आपको, ट्वेल्थ में भी काम ही आएगा अगर कोई नीट का आई I T का तैयारी कर रहा है। अगला आपका सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन ऑफ बेंजीन देख लीजिएगा, ठीक है। आपको रिडॉक्स रिएक्शन में पूछा जाएगा ऑक्सीडेशन नंबर फिक्स रहता है, ऑक्सीडेशन नंबर फाइंड करने के लिए आ जाता है, और दूसरा बैलेंस करने के लिए क्वेश्चन को या तो ऑक्सीडेशन नंबर से कर दीजिए या तो आयन इलेक्ट्रॉन मेथड से कर दीजिए, ठीक है। अगला है हाइड्रोकार्बन, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री हाइड्रोकार्बन, जो भी कोई कंपाउंड कार्बन हाइड्रोजन से मिलकर मतलब बोलते हैं हाइड्रोकार्बन। तो इसमें आपको देखना होगा नॉमेनक्लेचर इंपॉर्टेंट है, नॉमेनक्लेचर देख लीजिएगा, इंडक्टिव इफेक्ट देख लीजिएगा, प्लस आई और माइनस आई कौन सा लगाता है, जो देता है इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है प्लस, जो लेता है वो minus, resonating structure, complete delocalisation of electron, ठीक है, प्लस मतलब देना और माइनस मतलब लेना, और न्यूक्लियोफाइल इलेक्ट्रोफाइल, ठीक है, न्यूक्लियोफाइल मतलब इलेक्ट्रॉन का न्यूक्लियस लविंग, इलेक्ट्रॉन मतलब, ठीक है।